दोस्तों, आईपीएल से ठीक पहले रणजी ट्रॉफी के फाइनल में Rishabh Pant अपने पुराने ही अंदाज में एक हाथ से ही लगाए लंबे लंबे छक्के और जड़ दिया तूफानी शतक। जी हां दोस्तों, आपको बता दें लगभग दो महीने से खेले जा रहे रणजी ट्रॉफी का फाइनल मुकाबला मुंबई और विदर्भ के बीच खेला जा रहा है, जिसमें कि Rishabh Pant मुंबई की ओर से खेलते हुए अपने दूसरी पारी में शानदार बल्लेबाजी करते हुए पांच छक्के और ग्यारह चौके के बदौलत जड़ दिया तूफानी शतक, जिसके कारण मुंबई एक अच्छी पोजीशन पर पहुंच चुकी है और मुंबई अपनी दूसरी पारी में दो विकेट के नुकसान पर दो सौ साठ रनों की लीड पर खेल रही है और इससे अब साफ हो चुका है कि Rishabh Pant IPL में एक बार फिर से खतरनाक बल्लेबाजी करते हुए दिखाई देने वाले हैं। तो दोस्तों, रणजी ट्रॉफी का फाइनल मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दे।